Hello दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है एक ऐसे यूट्यूब चैनल में जो आपकी सोच को पॉजिटिव बनाए रखने में मदद करेगा। और लाइफ में पॉजिटिव रहने के लिए आपका हेल्दी रहना भी ज़रूरी है। और आज हम बात करेंगे निपाह नाम के वायरस की, जो हमारे देश के केरल राज्य के कोझिकोडे और मलप्पुरम डिस्ट्रिक्ट में सामने आया है। इस वायरस के चलते 12 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। मेडिकल साइंस में अभी इस वायरस से प्रभावित लोगों के लिए कोई इलाज नहीं है। इस वायरस का प्रभाव बहुत भयंकर है दोस्तों। इस वायरस से इन्फेक्टेड हर 100 लोगों में से चौहत्तर लोगों की मौत हो जाती है। जैसे मच्छर मलेरिया को फैलाने के लिए नेचुरल होस्ट होता है, उसी तरह निपाह वायरस को फैलाने के लिए चमगादड़ की एक प्रजाति जिम्मेदार है और सुअर भी इस वायरस को फैलाते हैं। पहली बार निपाह वायरस 1988 में मलेशिया में सामने आया था, जहां इसने सुअर पालने वाले लोगों को अपना शिकार बनाया। तब ये बीमारी कोई बड़ा भयानक रूप ना ले ले, इसलिए करीब 10 लाख सुअरों को मार दिया गया था। और भारत में 2001 में पश्चिम बंगाल में पहला मामला सामने आया था। आइए जान लेते हैं कि ये वायरस फैलता कैसे है। जब कोई वायरस कैरी करने वाला चमगादड़ किसी फल को खाता है तो ये वायरस उस फल में चला जाता है और फल जब नीचे टूट कर गिरता है तो सुअर उसे खाते हैं और मांसाहार का सेवन करने वाले लोग सुअरों का मांस खाते हैं। इससे वायरस उनके शरीर में चला जाता है और यदि किसी शाकाहारी ने चमगादड़ का खाया हुआ फल खा लिया तो वायरस उसकी बॉडी में भी चला जाता है। और यदि इन चमगादड़ों का मलमूत्र किसी ऐसे जानवर के ऊपर गिर जाए जो लगातार इंसानों के संपर्क में रहता हो तो फिर ये वायरस इंसानों में ट्रांसमिट हो जाता है। और एक बार ये वायरस किसी इंसान को इन्फेक्ट कर दे तो उसके आसपास रहने वाले इंसानों को इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। आइए जान लेते हैं कि निपाह वायरस के लक्षण क्या हैं। इस वायरस के इन्फेक्ट होने पर व्यक्ति को तेज बुखार, सर दर्द, उल्टियाँ और बदहवासी होती है। कुछ लोगों के सेंसेस काम करना बंद कर देते हैं और ये लक्षण 10 से 12 दिन तक रह सकते हैं। उसके बाद निपाह से ग्रसित व्यक्ति पूरी तरह से कोमा में चला जाता है और फिर जब दिमागी बुखार बढ़कर अपनी फाइनल स्टेज तक आ जाता है तो व्यक्ति की मौत हो जाती है। निपाह वायरस से कैसे बचा जा सकता है? फलों और सब्जियों को अनहाइजेनिक जगहों से ना खरीदें। ऐसे किसी फल का सेवन ना करें जिसे पहले से किसी जानवर ने खाया हो। सुअरों के संपर्क में आने से बचें और यदि आप मांसाहारी हैं तो सुअरों का मांस खाने से बचें। यदि आप मेडिकल फील्ड में हैं तो इन्फेक्टेड लोगों की सेवा करने के दौरान हाथों में ग्लव्स और चेहरे पर मास्क का प्रयोग करें और अपने हाथों को बार-बार धोने की आदत डालें और सैनिटाइज़र का प्रयोग करें। जैसा कि सभी जानते हैं कि इस वायरस का कोई एंटीवायरस नहीं बना है, तो इस वायरस से बचाव ही इस वायरस का इलाज है। बताई गई सारी सावधानियां बरतने के साथ ही आपको आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग करना होगा, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना होगा। हमारे आयुर्वेद में इस तरह के संक्रामक रोग को फैलने से रोकने के लिए कई प्रयोग उपलब्ध हैं। उन्हीं में से एक प्रयोग हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। कोरल जैस्मीन यानी पारिजात की कुछ सात आठ पत्तियों को एक ग्लास पानी के साथ बर्तन में रखकर उबालें और तब तक उबालें जब तक पानी आधा रह जाए। अब इसमें दो लौंग, दो काली मिर्च और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर भी डालें और फिर इसे ढककर तब तक ठंडा होने दें जब तक ये पीने लायक ना हो जाए। फिर इसमें तीन बूंद नींबू मिला के दिन में तीन से चार बार इसका प्रयोग करें।
यह प्रयोग आपको संक्रामक रोगों से, बुखार से, सर्दी खांसी जुकाम से भी बचाएगा। और उन लोगों को तो यह प्रयोग करना ही चाहिए जो इस वायरस से संक्रमित लोगों के संपर्क में रहते हैं। और अंत में हम श्रद्धांजलि देना चाहेंगे लिनी पुथुसेरी को, जो एक नर्स थी और जिन्होंने अपनी जान की परवाह ना करके इस वायरस से संक्रमित लोगों की सेवा करते हुए अपनी जान दी। आपकी सच्ची सेवा भावना और कर्तव्य निष्ठा को हमारा सलाम। दोस्तों, जानकारी, सावधानी और समझदारी ही बचाव है। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।